हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel achiever Parbatta में। मैं हूं आपके साथ प्रभास कुमार। दोस्तों, आप फिर जुड़े हैं डेली ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट को देने के लिए और आज हम लोगों के बीच बहुत ही अच्छा टेस्ट होने वाला है और यह टेस्ट जो है हमारा फिजिक्स, अ, सब्जेक्ट से होगा। और टेस्ट देने के पहले मैं आपसे पुनः रिक्वेस्ट करूंगा, उम्मीद करूंगा कि आप लाइक कर दें और आप अपने उन मित्रों को भी जोड़ लें, उन दोस्तों को भी जोड़ लें जो इसके बारे में नहीं जानते हैं। आप उनको शेयर कर दें और उनको भी जोड़ लें ताकि वह भी टेस्ट दे और लाभ उठा पाए। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, आज जो हमारा टेस्ट होगा वह फिजिक्स विषय से होगा और जिसके लिए जो चैप्टर है वह है प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन। तो प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन चैप्टर से हम कुछ सवाल को करने वाले हैं। यह पहला पाठ है। आप प्रत्येक दिन इसी समय यह टेस्ट देते हैं। तो चलिए आप बढ़िए, सवाल पर आइए, समय को व्यर्थ में बर्बाद मत कीजिए। पहला सवाल है आपके लिए कि दाढ़ी बनाने के लिए उपयोग में आने वाला दर्पण होता है अवतल, उत्तल एवं समतल, समतल या ए और बी दोनों ऑप्शन। चलिए सही उत्तर इसका ऑप्शन है ऑप्शन ए अवतल। दूसरे सवाल की ओर बढ़ते हैं। मैं जल्दी जल्दी सवाल आपको करा देता हूं, समय को बर्बाद मैं करना नहीं चाहता हूं। आपके लिए 10 सेकंड का जो समय दिया गया है वह सिर्फ आपको सोचने के लिए दिया गया है कि आप प्रश्न को सुनने के बाद सोचें कि इसका सही उत्तर क्या है और तब तक सही उत्तर भी आपके सामने आ जाएगा। और यदि आप में क्षमता है तो आप लाइव चैट के माध्यम से प्रश्न की संख्या के साथ सही विकल्प जो होंगे ए, बी, सी अथवा डी को लिखकर कमेंट कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं। दूसरा सवाल आपके लिए कि निम्नांकित में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। आपके लिए पहला ऑप्शन है जल, दूसरा है कांच, तीसरा है प्लास्टिक या चौथा है मिट्टी। चलिए सवाल ऑप्शन डी इसका सही उत्तर मिट्टी। आप अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके लिए कि निर्गत किरण तथा अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं आपतन कोण, परावर्तन कोण, निर्गत कोण या इनमें से कोई नहीं।
चलिए सही उत्तर देखते हैं। इसका सही उत्तर क्या है? सही उत्तर ऑप्शन सी है, निर्गत कोण। आप अगले सवाल पर आइए। सवाल आपके लिए है, चार नंबर सवाल है, किसी ठोस में बाहर की ओर उभरे हुए दो गोलीय पृष्ठ हों तो उसे कहते हैं अवतल लेंस, उत्तल लेंस, समतल लेंस या समतल अवतल लेंस। और इसका सही उत्तर है, सही उत्तर है ऑप्शन सी उत्तल लेंस। पांचवा सवाल, जल्दी जल्दी आप सवाल कीजिए, परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल। सवाल है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा बिंब बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? ऑप्शन है आपके लिए मुख्य फोकस एवं प्रकाश केंद्र के बीच, दूसरा ऑप्शन है वक्रता केंद्र पर, तीसरा है वक्रता से केंद्र से परे, और चौथा ऑप्शन है आपके लिए दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। चलिए सही उत्तर देखते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। आप अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला सवाल है छठा नंबर, सर्च लाइट परावर्तन सतह होता है, और ऑप्शन इसके लिए है उत्तल, दूसरा ऑप्शन है अवतल, तीसरा ऑप्शन है समतल, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। चलिए सही उत्तर देखते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवतल। और आप अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला सवाल सातवां सवाल कि निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? ऑप्शन ए है तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड, तीन गुना दस पर पावर आठ सेंटीमीटर पर सेकंड, तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड या नन। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। परावर्तन के नियम से आधारित होता है, आपके लिए ऑप्शन है आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, परावर्तन कोण बराबर आप, अपवर्तन कोण, आपतन कोण बराबर विचलन कोण, या इनमें से कोई नहीं।
और आपके लिए ऑप्शन जो होगा वह सही होगा, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण। आप तेजी तेजी में टेस्ट दें, तेजी तेजी में क्वेश्चन करें, जवाब दें, सोचें। हजामत के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? या पहले भी सवाल आ गया है, आप इसका उत्तर जानते हैं। इसका सही उत्तर होगा अवतल दर्पण, इसलिए मैं इस पर कुछ ज़्यादा बोलूंगा नहीं, अगले सवाल की तरफ मुखातिब होऊंगा। अगला सवाल है कि प्रकाश की किरणें गमन करती है सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, वक्रता से केंद्र से परे या दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। और इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन ए सीधी रेखा में। आप अगले सवाल की तरफ हैं। ग्यारहवां सवाल है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? आपके लिए ऑप्शन है दो, एक, तीन या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन ए दो। बढ़िए अगला सवाल पर आइए। अगला सवाल है बारह नंबर सवाल। बारहवां सवाल है, किस माध्यम से अपवर्तनांक का मान होता है? Sine L by sine I R, sine R बटा साइन आई, सॉरी ये साइन आई बटा साइन आर है। दूसरा ऑप्शन है साइन आर बटा साइन आई, तीसरा ऑप्शन है साइन आई गुने साइन आर और चौथा ऑप्शन है आपके लिए sine R into sine I R. और इसका सही उत्तर होगा option A sine I by sine R. चलिए अगला सवाल। सवाल है आपके लिए तेरह नंबर, प्रकाश के अपवर्तन में कितने नियम है? आपके लिए ऑप्शन है एक, दो, तीन या चार। और इसका सही उत्तर देखते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दो। और आप अगले सवाल की तरफ हैं। सवाल चौदह नंबर, वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब इनमें से किस दर्पण में प्राप्त होता है? ऑप्शन है आपके लिए अवतल दर्पण, समतल दर्पण, अवतल दर्पण, ए एवं बी दोनों, या आपके लिए ऑप्शन है उत्तल दर्पण।
और इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी उत्तल दर्पण। चलिए अगला सवाल, सवाल है आपके लिए पंद्रह नंबर कि उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? वास्तविक प्रतिबिंब, आभासी प्रतिबिंब, ए एवं बी दोनों, और चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आभासी प्रतिबिंब। और अगला सवाल सोलह नंबर सवाल, समतल दर्पण द्वारा क्या बनते हैं? आभासी प्रतिबिंब, दूसरा ऑप्शन है वास्तविक प्रतिबिंब, तीसरा ऑप्शन है ए एवं बी दोनों, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आभासी प्रतिबिंब। अगला सवाल सत्रह नंबर सवाल है आपके लिए, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। आपके लिए ऑप्शन है अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण या ऑप्शन ए एवं बी दोनों। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी ए एवं बी दोनों। अगला अठारह नंबर सवाल, प्रकाश क्या है? कणाओं का प्रभाव, आंखों को प्रभावित करने वाली ऊर्जा, तापमान बढ़ाने वाली ऊर्जा या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आंखों को प्रभावित करने वाली ऊर्जा। अगला सवाल, सवाल है आपके लिए उन्नीस नंबर सवाल, जिस दिन दर्पण में प्रतिबिंब सीधा और आकार में वस्तु के बराबर हो तो वह दर्पण है अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण या बेलनाकार दर्पण। आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी समतल दर्पण। चलिए अगला सवाल बीस नंबर सवाल, सवाल है आपके लिए, एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस दूरी होगी ऑप्शन 40 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर या 10 सेंटीमीटर।
चलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 20 सेंटीमीटर। चलिए अगला सवाल, 21 नंबर सवाल, किसी उत्तल लेंस के सामने टू एफ और अनंत के बीच कोई बिंब रखा गया है तो इसका प्रतिबिंब बनेगा वास्तविक उल्टा और छोटा, वास्तविक उल्टा और बड़ा, आभासी उल्टा और बड़ा, आभासी सीधा और बड़ा। ऑप्शन आपके सामने है, आप देखें और सोचें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए वास्तविक उल्टा और छोटा। तो चलिए आप बढ़िए, 22 नंबर सवाल पर आइए। मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर अविलंब है, 45 डिग्री के कोण पर झुका है, 180 डिग्री के कोण पर झुका है या 135 डिग्री के कोण पर झुका है। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अविलंब है। आप अगले सवाल पर हैं, 23वां सवाल है आपके लिए। कई लेंसों से बने एकल लेंस की उपयोगिता है चश्मे के लेंस में, सूक्ष्मदर्शी के लेंस में, सभी प्रकार के लेंस में या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सूक्ष्मदर्शी के लेंस में। आप 24 नंबर सवाल की तरफ हैं। सवाल है आपके लिए, उत्तल दर्पण में बनाने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति होती है वास्तविक, आभासी, वास्तविक तथा आभासी, इनमें से कोई नहीं। चलिए टाइमर इसमें दिया नहीं गया था, इसके लिए सॉरी। अगले क्वेश्चन को फिर देखते हैं। इसका सही उत्तर होगा आभासी। आप अगले सवाल पर हैं। सवाल 25 नंबर आपके लिए है। सवाल है कि फोकस पर अभिसारित करने वाला किरण पुंज परिवर्तन के बाद समानांतर किरण पुंज किस दर्पण में बदल जाता है? जाता है, जता हो गया है, अवतल दर्पण में, उत्तल दर्पण में, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। चलिए सही उत्तर इसका है ऑप्शन सी ए और बी दोनों। आप अगले सवाल की तरफ हैं। अगला सवाल 26 नंबर सवाल है, वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन ए है समतल दर्पण में, बी है उत्तल दर्पण में, सी है अवतल दर्पण में और डी है आपका इनमें से कोई नहीं।
और सही उत्तर है ऑप्शन ए समतल दर्पण में। अगला सवाल 27 नंबर सवाल, एक दर्पण में वस्तु की स्थिति ध्रुव और फोकस के बीच में है, इसका प्रतिबिंब कैसा होगा? वास्तविक और बड़ा होगा, वास्तविक और छोटा होगा, काल्पनिक और छोटा होगा, काल्पनिक और बड़ा होगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी काल्पनिक और बड़ा होगा। 27 नंबर सवाल पर चलते हैं। 27वां सवाल है, अट्ठाईसवां सॉरी, डायप्टर उस लेंस की क्षमता होती है जिसकी फोकस दूरी है, सारी क्षमता हो गया, क्षमता होगा। ऑप्शन है आपके लिए 1 सेंटीमीटर, 2 मीटर, 2 सेंटीमीटर या 1 मीटर। इसका सही उत्तर है, सही के उत्तर है डी 1 मीटर। 29 नंबर सवाल पर चलते हैं। सवाल है आपके लिए कि यदि आपतन कोण आई और परावर्तन कोण आर हो तो क्या होगा? आई बराबर आर, आई बराबर टू आर, टू आई बराबर आर या आई बड़ा होगा आर से। मैं आपके समय को बर्बाद नहीं करना चाहता हूं, इसलिए स्पीड में बोल रहा हूं। आपके लिए 10 सेकंड का टाइम है, आप इस बीच में सोचें या लाइव चैट के माध्यम से आप कमेंट करें। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए आई बराबर आर. चलिए अगला सवाल है आपके लिए, सवाल 30 नंबर कि किसी ऐप के फोकस दूरी के लेंस की क्षमता होगी, और आपके लिए जो ऑप्शन है, आपका ऑप्शन है वन बाय एफ, दूसरा ऑप्शन है एफ, तीसरा ऑप्शन है वन बाय पी और चौथा ऑप्शन है पी डायप्टर। चलिए 30 नंबर सवाल का आंसर होगा ए वन बाय एफ। अगला 31 नंबर सवाल, सवाल है आपके लिए, हवा में टंगी वस्तु को पानी के अंदर से, हवा में टंगी वस्तु को पानी के अंदर से पानी की सतह के लंबवत देखने पर इस वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु से होगा अधिक दूर, कम दूर, समान दूर या इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए अधिक दूर। बत्तीसवां सवाल परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाली संभावित प्रश्नों की सूची को लेकर मैं आपके बीच में हूं और आप टेस्ट दे रहे हैं। बत्तीस नंबर सवाल है कि F बराबर आर बाई टू सत्य है अब अवतल दर्पण में, उत्तल दर्पण में, समतल दर्पण में या इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन ए अवतल दर्पण में। तैंतीस नंबर सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आपने यदि लाइक नहीं किया है, आपको यदि मजा आ रहा है तो आप जरूर लाइक करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। आइए तैंतीस नंबर सवाल, आपका चैप्टर फिजिक्स से संबंधित कुछ सवाल हैं और चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन। तैंतीसवां सवाल आपके लिए, एक अवतल लेंस में 10 सेंटीमीटर दूर वस्तु को रखने पर इनकी आभासी सीधा प्रतिबिंब बनता है। इसकी फोकस दूरी होती है 15 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर या इनमें से कोई नहीं। चलिए सही उत्तर देखते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। चलिए आप अगले सवाल पर आइए। अगला सवाल है चौंतीस नंबर सवाल है। सवाल है किसी प्रतिबिंब का, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल दर्पण के सामने रखना होगा। F पर, एफ टू पर, टू एफ वन पर या three by two F one पर। और इसका सही उत्तर है आपका option C two F one पर। आप पैंतीस नंबर सवाल की तरफ जा रहे हैं। सवाल पैंतीस नंबर कि गा, मोटर गाड़ी का पार्श्व दर्पण होता है अवतल, उत्तल, समतल या इनमें से कोई नहीं। चलिए सवाल का जवाब ढूंढते हैं। दूसरा उत्तल सही आंसर है। आप छत्तीस नंबर सवाल पर हैं। हीरा का अपवर्तनांक होता है एक दशमलव सात सात, एक दशमलव चार सात, एक दशमलव चार चार या दो दशमलव चार दो। इसका सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी दो दशमलव चार दो। सैंतीसवां सवाल पर आते हैं। सवाल है आपके लिए, अल्कोहल का अपवर्तनांक है। ऑप्शन ए है एक दशमलव तीन तीन, एक दशमलव छः पाँच, एक दशमलव तीन छः या एक दशमलव तीन एक।
और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी एक दशमलव तीन छः। चलिए अगला सवाल, अड़तीस नंबर सवाल, एक अवतल दर्पण में ध्रुव और फोकस के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वास्तविक बड़ा, बड़ा आभासी, छोटा वास्तविक या छोटा आभासी। चलिए सही उत्तर इसका है ऑप्शन बी बड़ा आभासी। अगला सवाल उनचालीस नंबर सवाल, द्वि अवतल लेंस को कहा जाता है। ऑप्शन है अपसारी लेंस, अभिसारी लेंस, ए और बी दोनों या उपरोक्त सभी। चलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अपसारी लेंस। अगला सवाल चालीस नंबर सवाल, सवाल है आपके लिए चालीसवां, सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? वास्तविक प्रतिबिंब, आभासी प्रतिबिंब, ए और बी दोनों अथवा इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए वास्तविक प्रतिबिंब। तो दोस्तों यदि आपको यह टेस्ट अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक कर दीजिए ताकि अगला कोई भी नोटिफिकेशन हो तो आपको मिले। तो चलिए पुनः मिलते हैं कल इसी समय नए चैप्टर के साथ नए अंदाज में एक टेस्ट को लेकर। तब तक के लिए शुभ रात्रि, धन्यवाद।